लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि रेणुका की श्रद्धा से और गणपति जी की कृपा से वो प्रेग्नेंट हो गई थी और उसकी प्रेगनेंसी पर पहले तो सुमित्रा और मीना को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन आखिरकार वो भी मान गई और रेणुका की काफी देखभाल करने लगी। उन नौ महीनों के दौरान उसे काफी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। आखिर रेणुका के एक बेटा पैदा हुआ और घर में बहुत ही खुशी का माहौल था। अब आगे उस पार्टी में मीना के ससुराल वालों को भी बुलाया गया था और उसी दौरान मीना को समझा बुझाकर उसके ससुराल में वापस भेज दिया गया था। कितने अच्छे कदम लेकर आया है मेरा पोता, इसके आते ही मेरी बेटी का घर भी बस गया। हाँ माँ जी, सही कहती हैं आप। जन्म के पंद्रह दिन बाद रेणुका के बेटे का नामकरण किया गया। उसका नाम निर्भय रखा गया और सुमित्रा अपने पोते की बहुत ही देखभाल करती थी। एक दिन रेणुका निर्भय को नहला रही थी, तभी सुमित्रा वहाँ आती है। अरे नालायक, ऐसे थोड़ी ना नहलाते हैं बच्चे को, छोड़ मेरे पोते को तकलीफ दे रही है। पर माँ जी, मैंने ऐसा क्या किया है? तू खड़ी हो, मैं अपने आप नहला दूंगी। तभी एक दिन रेणुका निर्भय के लिए दूध गर्म कर रही थी। हे भगवान, अब क्या मेरे पोते को ऐसा दूध देगी? और कैसे दूं? तू हट जा, मुझे करने दे। तू मेरे पोते का कोई काम मत किया कर, मैं सब कर लूंगी। तो इस तरह से निर्भय का हर काम सुमित्रा ही करती थी और रेणुका को वो हर काम में गलत कहती थी। धीरे धीरे निर्भय भी बड़ा होने लगा था। मम्मी जी तो निर्भय पर नौछावर ही हो गई हैं।
अरे चलो अच्छी बात है, तुम्हें कम ध्यान देना पड़ता है।
हाँ ये भी सही है, बस मुझे डर लगता है कहीं वो मुझसे दूर ना हो जाए।
अरे ऐसा नहीं है, आखिर तुम माँ हो उसकी, चिंता मत करो।
देखते ही देखते बीस साल निकल गए। सुमित्रा भी बूढ़ी हो चली थी। देखो कितना बड़ा हो गया है मेरा बेटा, बस कुछ ही सालों की बात है, फिर तो मेरे पोते की भी बहू आ जाएगी।
अभी तो मैं सिर्फ बीस साल का भी नहीं हुआ दादी, कैसी बातें करती हैं आप।
अरे तो अभी कौन कह रहा है, बस कुछ ही टाइम में देखना चांद जैसी बहू ले आएंगे तेरी। हाँ माँ जी।
मम्मी आप तो बिल्कुल मत देखना, मुझे आप पर तो बिल्कुल भी भरोसा नहीं है।
क्यों बेटा, ऐसे क्यों बोल रहा है, मैं तेरी माँ हूँ।
भले ही आप मेरी माँ होंगी, पर दादी तो दादी होती है।
शाबाश बेटा, मेरा अच्छा बच्चा, जुग जुग जियो। असल में निर्भय थोड़ा लापरवाह और बदतमीज था। वो अपने मम्मी पापा की ज्यादा इज्जत नहीं करता था।
पर दादी अभी नहीं, अभी वक्त है शादी करने में।
चार दिन बाद तेरा जन्मदिन है, फिर तू बीस साल का हो जाएगा।
हाँ हाँ, तो बताइए दादी, आप मुझे क्या तोहफा दे रही हैं?
अरे तोहफा तो ऐसा होगा कि तू देखकर खुश हो जाएगा।
अच्छा देखते हैं।
तो चार दिन बाद निर्भय का बीसवां जन्मदिन होता है और सुमित्रा उसे एक फोल्ड किया हुआ कागज देती है। ये देख तेरा तोहफा।
कागज? आप मुझे लव लेटर दे रही हैं क्या दादी? <laughs>
अरे खोल कर तो देख। निर्भय इसे खोलता है तो बहुत खुश हो जाता है। वो कोई साधारण कागज नहीं, बल्कि वो घर जो सुमित्रा के नाम था, उसने निर्भय के नाम कर दिया था। रेणुका और राज भी बहुत खुश थे, क्योंकि वो दोनों भी अपने बेटे पर जान वारते थे।
वाह दादी, कमाल कर दिया आपने। Thank you so much.
हाँ हाँ, कोई बात नहीं। अब निर्भय की कॉलेज लाइफ शुरू हो गई थी और कॉलेज में उसे एक लड़की से प्यार हो गया था। वो उस लड़की के साथ काफी समय बिताता था, लेकिन तीन साल तक घर में निर्भय ने इस बारे में कोई बात नहीं की थी। अब तो निर्भय चौबीस साल का हो गया है और मैंने उसके लिए लड़की देखनी भी शुरू कर दी है।
क्यों दादी, आप मेरे लिए लड़की क्यों देख रही हैं? मैंने आपसे कहा है क्या?
अरे अरे, ये क्या बोल रहा है तू? क्या हुआ बेटा, इतना गुस्सा क्यों हो रहा है?
मुझे अभी शादी नहीं करनी है।
तो मैं कौन सा कह रही हूँ आज के आज शादी कर ले, मैं तो सिर्फ लड़की देख रही हूँ, वो भी बहुत सुंदर सी।
जब मैं मना कर रहा हूं तो?
जुबान मत लड़ा, माना कि मैं तेरी दादी हूँ, तुझसे बहुत प्यार करती हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तू मुझसे कुछ भी गलत बोल देगा। निर्भय समझ गया था कि सुमित्रा उसकी बात नहीं सुनने वाली और तभी वो गुस्सा होकर अपने कमरे में चला जाता है। रेणुका भी उसके पीछे जाती है।
क्या चाहिए अब आपको?
बेटा इतना गुस्सा, क्या कोई बात छुपा रहा है?
अब आप भी शुरू हो जाइए।
देख बेटा, मैं समझती हूँ इस उम्र में काफी बदलाव होते हैं, हम भी इस उम्र से गुजरे हैं।
आप मेरी पर्सनल लाइफ पर मत जाइए, ठीक है? मुझे अकेला छोड़ दीजिए।
रेणुका निराश होकर वहां से चली जाती है। दो दिन बाद रेणुका निर्भय के कमरे की सफाई कर रही थी, तभी वो अलमारी खोलती है तो उसे एक कागज मिलता है, जिसे देखकर वो हैरान हो जाती है। वो जल्दी से राज के पास जाती है। राज भी हैरान हो जाता है, आखिर उसमें ऐसा क्या था, ये तो हमें आगे ही पता लगने वाला है। तो शाम के समय निर्भय घर आता है। राज और रेणुका उसके कमरे में जाते हैं।
बेटा, तेरी दादी और हम सब तेरी शादी का सोच रही हैं। ओहो, तो आप लोग फिर शुरू हो गए। गुस्सा नहीं करते, पहले मेरी बात सुन। हम्म, बताइए जल्दी। मैं सिर्फ तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि अगर तुझे कोई लड़की पसंद है तो हमें बता दे। लड़की लड़की लड़की, क्या करेंगे इतनी जल्दी मेरी शादी करवाकर? पहले मुझे ये तो बताइए। हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है उनके बच्चों की शादी होना, इसमें हम कहीं गलत हैं क्या?
बेटा, मैं तुझसे फिर से पूछ रही हूँ, अगर तुझे कोई लड़की पसंद भी है तो हम उनसे बात कर लेंगे।
अब कहिए कि जल्दी से शादी कर लो, फिर हमें पोता देखना है, जैसे दादी आपको कहती थी। अब आप शुरू हो जाओ।
मैं मेरी बहू को परेशान नहीं करने वाली, जो मैंने देखा है वो मैं उसे नहीं देखने दूंगी।
अच्छा, तो आप कहना क्या चाहती हैं कि दादी ने आपको बहुत दुख दिया है? अभी दादी से बताता हूँ।
निर्भय उठकर सुमित्रा के पास जाने लगता है कि तभी राज उसका हाथ पकड़ लेता है।
मैं तुझसे आखिरी बार पूछ रहा हूँ, कोई बात है तो बता दे। कहा ना नहीं है।
राज खींचकर उसके चेहरे पर थप्पड़ लगाता है और उसको वो कागज दिखाता है।
तो फिर ये क्या है, बोल।
निर्भय हैरान हो जाता है। वो कागज कोई साधारण कागज नहीं, बल्कि निर्भय के कोर्ट मैरिज का कागज था। उसने उस लड़की के साथ पहले से ही शादी कर ली थी। राज और रेणुका को इस बात का दुख था कि निर्भय इतना पूछने और कहने के बावजूद भी ये नहीं बता रहा था।
हमें पता था कि तूने शादी कर ली है। मैं बस जानना चाहता था कि तू हमारी कितनी इज्जत करता है। अगर तू बता भी देता तो हमें स्वीकार था।
बेटा, हम तेरे माँ बाप हैं, हम तुझे समझेंगे। आजकल का वक्त ऐसा है, वक्त के साथ हम भी बदल गए हैं।
नालायक, अगर सच बोल देता तो मुझे तुझ पर गर्व होता। चल निकल मेरे घर से।
ये कैसी बातें कर रहे हैं आप?
तुम चुप रहो।
शोर सुनकर सुमित्रा भी वहां आ जाती है। अरे क्या हो गया, क्यों लड़ाई कर रहे हो? क्यों मेरे पोते पर चढ़ रहे हो?
आपको भी जानना है आपके पोते ने क्या किया है, तो ये देखो।
सुमित्रा वो कागज देखती है और हैरान हो जाती है। निर्भय अभी भी नहीं झुक रहा था और वैसे ही घमंड में खड़ा था। हे भगवान, तूने शादी कर ली और बताया तक नहीं।
चल तू निकल घर से।
राज बेटा रहने दे, इतना गुस्सा नहीं करते, बच्चों से तो गलतियां हो ही जाती हैं। राज उसका हाथ पकड़कर दरवाजे तक ले जाने लगता है। सुमित्रा और रेणुका उसे रोकती रहती हैं। देखिए, ऐसा मत कीजिए, मैं मर जाऊंगी। तभी राज रुक जाता है।
अरे पगली, तुझे क्या लगता है मैं ऐसा करूंगा? रो मत, मैं इसे सच में घर से बाहर नहीं निकाल रहा था।
तो ये सब?
मैं तो बस देख रहा था कि इसे अभी थोड़ा पछतावा है या नहीं, इसके मुंह से कोई माफी का शब्द निकलता है या नहीं, लेकिन मुझे पता लग गया। मैंने कोई क्राइम नहीं किया है जो मैं माफी मांगू, और आप मुझे घर से बाहर नहीं निकाल सकते। यहाँ मेरा भी हक है। मुझे पता है मैं तुझे घर से बाहर नहीं निकाल सकता क्योंकि मैं निकालना नहीं चाहता।
राज बेटा, तू अपने कमरे में जा।
देखा रेणुका, जिस बेटे के लिए तूने इतनी मन्नतें मांगी, इतना कष्ट सहा, आज उसे हमारी इज्जत तक नहीं है।
सुमित्रा को भी ये देखकर काफी बुरा लगता है। सुमित्रा भी रोने लग जाती है, लेकिन सच्चाई ये थी कि निर्भय की शादी हो चुकी थी। अभी तो सिर्फ शुरुआत हुई थी, आगे आगे काफी कुछ बदलने वाला था और राज रेणुका की जिंदगी में अंधेरा छाने वाला था। देखते रहिए हमारे साथ कोख का अगला एपिसोड। Thanks for watching.